आज है 29 डिसेंबर ये साल भी खत्म होने वाला है बेटा शिंचेन आज भी तुम्ही को जाना होगा तुम्हारे डैड की तबियत खराब है लेकिन आज बाहर कितनी ठंड है तो ठीक है बेटा तुम इसे पहन लो तुम तो मेरे प्यारे बेटे हो ना इसे अच्छी तरह पहन लो पर सब्दी नहीं लगेगी ठीक है अब जाओ और ये सारी माचस बाजार में बेच कर आओ पता नहीं मेरे तबियत कब ठीक होगी मिट्सी शिंचेन बेटा अगर आज तुमने सारी माचस बेचती तो शायद हम नया साल मना पाएंगे तुम समझ रहे हो ना शीरो इस नेक काम में तुम मेरे साथ नहीं दोगे ना नहीं तुम अकेले जाओगे गारी माचस चाहिए ये बहुत ही सस्ती है तुम कहीं और जाकर माचस बेचो यहां नहीं समझे तुम अबी तो यहां से जा सकती है मैं यहां पहले आई थी इसलिए ये जगा मेरी है ये जगा आपकी नहीं है बहस मत करो मैं इसलिए माचस बेच रहा हूँ क्योंकि मेरे माम डाट की तव्यक्त खराब है मैंने तुम्हारी कहानी सुन लिए अब जाओ यहां से तुम्हें समझ नहीं आ रहा तुम कहीं और जाकर अपनी माचिस बिचो ये मेरी जगा है समझे अच्छ तो अब ठीक है न अगर तुम्हें लगता है कि ऐसा करने से मैं मान जाऊंगी तो तुम गलत सोच रहे हो ऐसा करते हैं सुबह से शाम ये जगा है आपकी और उसके बादी मेरी शाम हो गई है तो अब ये जगा मेरी बहुत तेज हो रहा है बहुत बढ़िया ये ठीक रहेगा यह हम कल से करेंगे आज से नहीं वो देक कोई आ रहे है कहां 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 तुम किसकी बात कर रहे हो अब ये कहां चला गया क्या आपको माचिस करीदनी है हाँ तुम इस वक्त यहां क्या कर रहे हो वो भी इतनी ठंड में मैं तो माचिस बेच रहा हूँ और आप मैं इंतिजार कर रही हूँ पर आप कब तक इंतिजार करें ही यह पूछने वाले तुम कौन होते हो आप एक बच्चे पर नराज हो रही है तुम यहां से जाओ मैं आपके साथ इंतिजार करूगा क्या तुम भी मेरे साथ इंतिजार करोगे यह लो इसे पहल लो आपका बहुत बहुत शुक्रिया जब गर्मी आजाएगी तो मैं इसे आपको वापस लोटा दूँगा चल चूटा नहीं इसके कोई जरूरत नहीं माचिस ले लो यह विश आपका साथ देगी चाहे ठंड हो गर्मी हो बसाथ हो हर मौसम में यह काम करेगी क्या आप मुझसे माचिस खरी देंगे नहीं मुझे नहीं चाहिए मैं किसे का इंतजार कर रहा हूँ अरे यह मफलर तुम्हें कहां से मिला बताओगे मुझे यह तो मुझे एक दीदी ने दिया जो वहाँ पर खड़ी है क्या कहा उधर खड़ी है तुम्हारा शुक्रिया माचिस ले लो माचिस ले लो मैं चलते चलते ठक गया हूँ अगर और कुछ बेच रहा होता तो अब तक बेख चुका होता माचिस ले लो यह बढ़िया माचिस है यह माचिस ले लो तुम्हें यह काम करने की जरूरत क्यों है तुम तो वह चोटे हो भी आप कौन है अरे अरे डरने की जरूरत नहीं है मैं फादर अफ चर्च हूँ बेटा लगता है आप ही है वह अच्छे इंसान बच्चों का मन कितना साफ होता है तुम मुझे एक अच्छे बच्चे लगे हो मैं इस वक्त चर्च जा रहा हूँ अगर तुम चाहो तो तुम मेरे साथ चल सकते हो बेटा क्या आप मुझे ले जाकर वहां काम करवाएंगे नहीं, बिलकुल नहीं और मुझे हरी सब्स यां तो नहीं खाने पड़ेङी नहीं बेटा अगर वो बच्चा मुझे नहीं बता था कि तुम कहा हूँ तो हम नहीं मिल बाते सही कहा आपने पहले मेरे साथ चलो कुछ खा तो लो पर मैं तुम्हें ऐसी आलत में नहीं छोड़ सकता बेटा आप इने पकड़ लीजिए ये व बच्चे को जबर्दस्ती अपने साथ ले कर जा रहे थे हाँ मैने भी देखा था यह गलत है मैं ऐसा कुछ नहीं कर रहा था मेरा यकीन कीजिए अब क्या हुआ मां तो इसकी मदद करना चाहता था बस तो मैं मेरे साथ चलना होगा अरे छोड़ दो मुझे मैं फादर अरे जो सफाई देनी है पुलिस स्टेशन में चल के देना अरे इसे क्या हुआ तुम्ही क्या हुआ है कुछ नहीं तुम ऐसे क्यों लेटे थे मैं बर्फ से खेल रहा था यह तो बड़े अजीब बात है क्या आप भी खेलना चाहेंगी बिल्कुल बे नहीं मुझे भूख लगी है मामा क्या हम इसे घर ले चल कर कुछ खिला सकते हैं इसे भूख लगी है लेकिन नैनी क्यों नहीं मामा मुझे लगता है मुझे इस बच्चे की मदद करनी चाहिए ठीक है नैनी ये आप हमेशा सही अच्छी इंसान थी अगर है तो मैं आपके घर जरूर चलूँगा नैनी एक मिनट रुक ना चलो आज तो अच्छा खाने को मिला आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमें माफ कीजिएगा पर हमें इस बात की खुशी भी है कि हम इतना अच्छा खाना खा रहे हैं शुक्रिया मैं हमेशा कुछ अच्छा करना चाहती हूँ पर हर बान कुछ गर्ड़ पर हो जाती है और इस तरह से उन्होंने अपना नया साल मनाया अच्छी कहानी थी ना बेटा अरे ये क्या ये तो कहानी सुनते सू गया